Hello everyone, welcome you all at lokesh sir unlimited study zone. तो ऑप्टिक्स का पार्ट नंबर टू चल रहा है, समतल सतह के द्वारा अपवर्तन, जो शीघ्र ही खत्म होने वाला है। उसके बाद हम पढ़ेंगे गोलीय सतह के द्वारा अपवर्तन, है ना। गोलीय सतह मतलब लेंस, गोलीय सतह मतलब नियम कानून सारे यही रहेंगे, है ना, और परंतु थोड़ी सी कठिनाई बढ़ जाएगी। तो आइए, इसका लास्ट टॉपिक अब बचा हुआ है एक तरीके से। कल मैंने हेडिंग लिखवा दी थी, वास्तविक गहराई तथा आभासी गहराई में संबंध, ठीक है ना। जब भी आप किसी चीज़ को, आ, सिक्के को पानी में डालते हैं, पेंसिल को पानी में डाल दीजिए, तो जो यथास्थिति होती है वो नहीं दिखाई देती चीज़ों की, थोड़ा सा ऊपर दिखाई देती है, थोड़ा सा ऊपर। तो जो स्थिति आपको दिखाई देती होती है वो होती है आभासी गहराई। क्या होती है? आभासी गहराई। और वास्तविक गहराई तो भैया ज़्यादा हुआ करती है। तो अब हम देखते हैं वास्तविक गहराई व आभासी गहराई में संबंध। लिखिए, माना एक वस्तु P, माना एक वस्तु P सघन माध्यम में स्थित है, जिसे एक प्रेक्षक विरल माध्यम से देख रहा है। माना एक वस्तु P एक सघन माध्यम में स्थित है, जिसे एक प्रेक्षक एक विरल माध्यम में देख रहा है,
विरल माध्यम से।
विरल माध्यम से देख रहा है, बिल्कुल सही। ये एक पात्र बना लीजिए, ठीक है जी। तो जल भर दीजिए पात्र में, पात्र में पूरा जल भर दीजिए, पात्र के नीचे एक सिक्का रख दीजिए, ये सिक्का आपने रख दिया है, और सीधे किरण निकल जाएगी पहली वाली, क्योंकि लंबवत दिशा में किसी भी प्रकार का अपवर्तन नहीं होता है। दूसरी किरण को कहीं से भी जान दीजिए, मान लीजिए यहां से, तो ये देखिए ये क्या है, ये है सघन, और बाहर क्या है, विरल, है ना जी। भैया अंदर पानी है तो अब पानी का अपवर्तनांक क्या होता है, म्यू वाटर, और बाहर का क्या होता है, म्यू एयर, हाँ है ना। तो सघन है और यहाँ पे विरल है, तो किरण मान लीजिए आई कोण से चल रही है, किस कोण से, आई कोण से, तो सटाक यहाँ पर इस तरीके से निकल जाएगी, ये निकल जाएगी किरण, ये देखिए निकल गई कि नहीं निकली, निकल गई ना बेटा, हाँ ये किरण इस तरीके से निकल गई। अब बेटा ये अगर आई है तो ये भी कितना होगा, ये तो आई, बिल्कुल सही, वेरी गुड। ये आई है तो ये भी कितना होगा, एकांतर कोण है ना आई, हाँ। आर कहाँ बनेगा बेटा, ये बनेगा कि नहीं बनेगा बोलो। अब भैया देखो इंसान देखो ऊपर से अगर देखोगे तो एक्चुअली गहराई पे दिखाई देगा, बट ये किरण निकलने वाली ये है, तो बंदे की आंख अगर यहाँ पे है तो इसकी इमेज कैसी बनेगी, आभासी। ये देखो इस किरण को पीछे लेके आओ, जो बाहर जा रही ना इसको उसी दिशा में पीछे लेके आओ, cut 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 cut, दिखा, पीछे आई। तो दो किरणें, एक ये किरण गई और एक ये किरण गई। जहाँ दो किरणें टकराती हैं वहाँ पर क्या बनता है? प्रतिबिंब। क्या बनता है? तो P का प्रतिबिंब क्या बनेगा? P डैश। क्या बनेगा? P डैश बनेगा। आई बात समझ में? तो अब महसूस करिए इस बात को कि आपका जो ऑब्जेक्ट है उसकी वास्तविक गहराई बहुत ज्यादा है एच, है कि नहीं है? मगर उसकी आभासी गहराई आपको कहाँ दिखाई दे रही है? एच डैश पर। ये देखिए, है कि नहीं है बताइए, है ना? इतने पर आपको इसकी आभासी गहराई दिखाई दे रही है। तो हमको वास्तविक गहराई और आभासी गहराई में संबंध निकालना है। अगर ये कोण आर है तो ये वाला कोण भी कितना बनेगा? आर, संगत कोण। बोलिए हाँ या ना? क्योंकि वो भी अभिलंब है और ये भी अभिलंब है, अतः संगत कोण क्या बनेगा? आर। इस वाले अभिलंब का नाम दे दीजिए एम और इसका नाम दे दीजिए एन, ठीक है। इस वाले का नाम दे दीजिए जी आप यहाँ वाले बिंदु का क्यू, क्या नाम दे दिया आपने? क्यू, ठीक है ना। इसका पी और इसका पी डैश। तो मैं क्या लिखवा रहा था, बस ये है मेन डायग्राम। इस डायग्राम के भी मार्क्स हैं। पहली चीज तो ये डायग्राम बड़े अच्छे से आपको बताना है। अब समझिए जो मैं लिखवा रहा हूं। माना एक वस्तु पी सघन माध्यम में स्थित है, लिख लिया, जिसे प्रेक्षक विरल माध्यम में बैठ करके देख रहा है। देख लो भैया, प्रेक्षक की आंख दिख रही है ना ऊपर, प्रेक्षक विरल माध्यम में बैठ करके देख रहा है। बिंदु पी से चलने वाली किरण, बिंदु पी से चलने वाली किरण पी ओ, बिंदु पी से चलने वाली पहली किरण पी ओ जो अभिलंबवत दिशा में आपतित होती है, जो अभिलंबवत दिशा में आपतित होती है वह सीधी निकल जाती है। बिंदु P से चलने वाली किरण PO जो अभिलंबवत दिशा में आपतित होती है PO, वह सीधी निकल जाती है। निकल रही ना सीधी? तो पहली किरण सीधी निकल गई है। और दूसरी किरण के बारे में बात करें, P से चलने वाली दूसरी किरण PQ, P से चलने वाली दूसरी किरण PQ, PQ बिंदु Q पर आपतित होकर के, बिंदु Q पर आपतित होकर के अभिलंब से दूर हट करके, अभिलंब से दूर हट करके क्यू आर दिशा में चली जाती है। इस बिंदु का नाम आर मान लो, क्यू आर दिशा में चली जाती है।
आपतित होकर के अभिलंब
अभिलंब से दूर हटकर कहां चली जा रही है अब है? क्यू आर। कहां चली जा रही है? क्यू आर दिशा में चली जाती है।
सर क्यू पर आपतित जो होता है
देखो डायग्राम देखना बेटा, पी से चली क्यू पर आपतित हुई और फिर कहाँ गई?
यस are
हाँ तो वही लिख दो उसी को, क्यू आर दिशा में चली जाती है। दोनों अपवर्तित किरणों को नहीं, अपवर्तित किरणों को पीछे बढ़ाने पर, इस किरण को क्या करा है? पीछे बढ़ाए ना, जिसको पीछे बढ़ाने पर, जिसको पीछे बढ़ाने पर, जिसको पीछे बढ़ाने पर बिंदु पी डैश पर, बिंदु पी डैश पर आभासी प्रतिबिंब, किसका? पी का, किसका? क्योंकि सिक्का कहाँ रखा है? पी पर। जिसको पीछे बढ़ाने पर बिंदु पी का कौन सा प्रतिबिंब मिलेगा श्री कृष्ण? आभासी। कौन सा मिलेगा? आभासी। लिखो, जिसको पीछे बढ़ाने पर पी का आभासी प्रतिबिंब प्राप्त होता है, पी का आभासी प्रतिबिंब प्राप्त होता है। बोलो ठीक है भैया। तो भैया बिंदु पी का आभासी प्रतिबिंब कहां पर? पी डैश पर। कहां पर? बिंदु पी डैश पर पी का आभासी प्रतिबिंब प्राप्त होता है। हो गया प्रतिबिंब प्राप्त।
sir P P dash पर ए, वो क्या बोलते हैं उसको उभरा हुआ सिक्का दिखाई देता है।
हाँ नहीं, देखिए सिक्का उभरा हुआ नहीं बोलोगे, ऊपर दिखाई देता है। क्या दिखाई देता है? ऊपर। जो उसकी यथा गहराई है, सही गहराई है, वहां पर नहीं दिखाई देगा, उससे आपको ऊपर दिखाई देगा। दिखाई देगा ना? चलो अब भैया इसका हम कैलकुलेशन करते हैं, इसका हम समीकरण उत्पन्न करते हैं। आइए इसका हम समीकरण उत्पन्न करें। देखिए आपके पास दो एंगल हैं, दो एंगल यहाँ पे आई दिख रहे हैं और दो एंगल यहाँ पे आर दिख रहे हैं। तो आई एंगल आर एंगल बिल्कुल अच्छे से व्यवस्थित रूप से एग्जाम में बना लीजिएगा कि जांचने वाले को बिल्कुल क्लियर दिखाई दे, और ज्यादा हो तो आप उनको एंगल को I R लिख दीजिएगा। हाँ बोलो, क्या बोल रहे हो?
सर वो थोड़ा समझा दीजिए कैसे बना
क्या हुआ? क्या कौन सा एंगल बराबर हुआ भैया?
I R
I R कैसे बराबर हुआ ये देखिए,
बराबर नहीं सर बना कैसे?
देखो भाई साहब, पहली किरण ये चली, बोलो हाँ हाँ या ना, ठीक है ना। तो भैया अभिलंब यही हुआ कि नहीं हुआ बताओ, हुआ कि नहीं हुआ, है ना। तो ये कोण क्या होगा भाई साहब? आई। इस बिंदु से किरण चल रही ना, तो ये वाला कोण क्या होगा? आई।
और ये वाला कोण फिर यहाँ आकर के देखो इस बिंदु पर क्या हुआ है, अपवर्तन, हाँ है ना। तो ऐसा वाला कोण क्या होते हैं, बराबर होते हैं कि नहीं होते हैं? एकांतर। कैसे कोण? एकांतर कोण। तो ये आई है तो ये भी क्या होगा, आई। फिर ये अपवर्तन हुआ आर, अपवर्तन कोण क्या होता है, आर, और फिर ये वाला कोण भी कितना होगा, आर। ठीक है, क्लियर हुआ? एक भी लेक्चर। चलिए अब स्नेल का नियम लिखाते हैं। तो किरण कहां से चल रही है, जल से लेके बा-, बाहर, ए, जल से लेके एयर। तो स्नेल के नियम से, नियम से बोलो क्या होगा, ए म्यू डब्ल्यू की W mu A, W mu A, क्योंकि पहले क्या है भैया, पहले वाटर है, फिर बाद में क्या है, एयर है। डब्ल्यू म्यू ए बराबर sine I upon sine R, W mu A बराबर sine I upon sine R. तो इसका उल्टा कर दो, डब्ल्यू म्यू ए का उल्टा क्या होगा, A mu W equal to हो जाएगा sine R upon sine I, sine I. अब आप कहोगे सर आपने ए म्यू डब्ल्यू क्यों किया, क्योंकि ए म्यू डब्ल्यू बराबर क्या हो जाएगा, म्यू अपवर्तनांक जल का। भाई जो भी माध्यम होगा, जल होगा तो जल का हो जाएगा, मतलब ए म्यू डब्ल्यू मतलब हवा के सापेक्ष में, और हवा के सापेक्ष में माध्यम की जो वैल्यू आती है वही एक्चुअल वैल्यू मिलती है। तो ए म्यू डब्ल्यू बराबर म्यू हो जाएगा, तो बाद में इसको हम क्या रख देंगे, म्यू रख देंगे। चलिए अब हमें साइन आई और साइन are की वैल्यू रखनी है, तो हमें दो ट्रायंगल तलाशने हैं जिसमें हमको साइन आई और साइन are की वैल्यू रखनी है। मैं रख रहा हूं आपके सामने, देखिए वैल्यू सा A mu W, A mu W equal to sine R. देख बच्चा आर कहां बन रहा है, ये बन रहा है आर की नहीं बन रहा है, तो angle O P dash Q यानी साइन, और आर एंगल को मैं लिख सकता हूं एंगल ओ पी डैश कितना क्यू, और साइन आई मतलब एंगल ओ पी क्यू, बोलो हाँ। तो sine angle O, angle O P Q, ठीक है ना। तो ये दो एंगल मैंने रख दिए ओ पी क्यू। चलिए आइए देखते हैं। नाउ अब आपके पास में देखिए, <clears throat> आप जानते हैं कि छोटे एंगल के लिए sine, sine theta is near about कितना, थीटा। बहुत छोटे कोणों के लिए sine theta near about theta, हाँ या ना, होता है कि नहीं होता है? तो ये जो भी कोण है मैं इसका साइन गायब कर सकता हूं कि नहीं कर सकता, बोलो, क्योंकि भाई छोटा कोण है। तो मैंने पहली क्लास में बताया था कि sine theta near about theta, तो ए म्यू डब्ल्यू बराबर है केवल क्या, angle O P Q, P dash Q, और नीचे क्या, एंगल ओ पी क्यू। कही हाँ या ना, पक्का है जी? अब बताइए कोण, कोण का फॉर्मूला क्या होता है? कोण बराबर होता है चाप बटे त्रिज्या, चाप बटे त्रिज्या। बोलिए हाँ या ना? चाप बटे त्रिज्या। तो देखिए यहाँ पर आपके पास में कोण बराबर चाप बटे त्रिज्या लीजिए। तो यदि आप यहाँ पर यदि आप यहाँ पर कोण बराबर चाप बटे त्रिज्या लेते हैं तो आपके पास चाप देखिए किस वाले कोण के लिए? पी डैश के लिए, मतलब इस वाले की बात कर रहे हैं। बोलिए हाँ या ना? कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं? तो देखो भाई साहब, कोण बराबर चाप, अच्छा आप साइन भी लगा दो तो कोई प्रॉब्लम होने वाली नहीं है, मैं आपको बताऊँ। साइन भी अगर आप लगा दो तो कोई बड़ी प्रॉब्लम होने वाली नहीं है। अगर ये कंसेप्ट आपको हजम नहीं हो रहा है कि सर इसको गायब कैसे कर दिया, बोलो हजम हो रहा है कि नहीं हो रहा है? हो रहा है ना, वैसे तो मैंने बता रखा है। अगर नहीं भी हो रहा है तो आप सीधे साइन लगा दो। पहले मैं साइन लगा के बता देता हूं, क्या बता देता हूं? साइन लगा के बता देता हूं, फिर डायरेक्टली इसको देख लेंगे, है ना। नहीं आएगा तो वैसे कर लेंगे, पहले आप देखो साइन लगा करके। चलिए देखिए साइन लगा करके देखते हैं डायरेक्टली। तो ए म्यू डब्ल्यू बराबर, बेटा आराम से, sine O P dash Q, मतलब इस एंगल का साइन, इस एंगल का साइन बराबर लंब बटे कर्ण। भैया कोण के सामने की भुजा लंब होती है तो सब जानते होंगे, हाँ या ना? तो लंब कितना हो गया? ओ क्यू। लंब कितना हो गया? ओ क्यू। और ये हो गया पी डैश क्यू। हुआ कि नहीं हुआ? क्योंकि कर्ण भैया सबसे बड़ी भुजा, हाँ या ना? तो क्या हो गया? पी डैश क्यू। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? पी डैश क्यू। नीचे साइन आ, ये हो गया ओ पी क्यू, नीचे ओ पी क्यू, नीचे क्या? ओ पी क्यू। चलो फिर से लंब बटे कर्ण। तो भैया इसके लिए, इस कोण के लिए लंब क्या है? ओ क्यू। और कर्ण क्या है? पी क्यू। कर्ण क्या है? पी क्यू। चलिए ओ क्यू से ओ क्यू क्या हो गया? कैंसिल, मतलब ए म्यू डब्ल्यू बराबर ऊपर आएगा पी क्यू और नीचे क्या आएगा? P dash Q, P dash Q, ठीक है ना। देखिए ये जो प्रोसेस होती है, जैसे आप किसी सिक्के को देखते हो तो कहां से देखते हो? ऊपर से थोड़ा साइड से देखते हो, बोलो हाँ, हल्का सा इधर से देखते हो। दस किलोमीटर दूर जाके तो नहीं देखते हो ना, सौ मीटर दूर जाके तो नहीं देखते हो ना, दस मीटर दूर जाके तो नहीं देखते हो ना। मतलब प्रैक्टिकल सिचुएशन में ये वाला पॉइंट जो होता है, इस वाले पॉइंट के बहुत क्या होता है? बिल्कुल पास में। क्या होता है? पास में होता है कि नहीं होता है? प्रैक्टिकल सिचुएशन में क्यू वाला पॉइंट ओ वाले पॉइंट के क्या होता है? बहुत पास में। बोलिए हाँ या ना? क्यू वाला पॉइंट ओ वाले पॉइंट के क्या होता है? बहुत पास में। समझ में आ गई मेरी बात? हाँ जी बोलिए।
सर कैसे पास?
अच्छा अच्छा एक चीज देखो भाई साहब, देखो ध्यान से, एक रे, एक रे सीधी निकल रही है, बोलो हाँ। एक रे कहां निकल रही है? सीधी निकल रही है। दूसरी रे यहां निकल रही है, बोलो हाँ। ऐसी आ रही कि नहीं आ रही है? दूसरी रे जो है कुछ इस तरीके से आ रही है।
ये लो, आ रही कि नहीं आ रही है? अब देखो भैया, एक का रास्ता इतना बड़ा है, बोलो हाँ। दूसरी रे का रास्ता इतना बड़ा है, बोलो हाँ। हाँ या ना? समझ रहे हो? बहुत काम की बात बता रहा हूं। अब ध्यान से देखो, दोनों के रास्ते में बढ़ोतरी कितनी हो गई है। इस वाले रास्ते को इतना अधिक चलना पड़ रहा है, ये महसूस कर पाए कि नहीं कर पाए? नहीं कर पाए। इस वाले रास्ते को इतना चलना पड़ रहा है, जो तुम अपनी आंख इधर करके देखे हो उसके कारण कितना चलना पड़ रहा है? डेल्टा एक्स, बहुत थोड़ा सा। इसको बोलते हैं पथ का अंतर पथांतर। क्या बोलते हैं? पथ का अंतर पथांतर। बेन साहब ध्यान दीजिए, तो ये पथांतर बहुत ज्यादा है, ये बेटा इसको उड़का दे, लाइट आ रहा है, ठीक है। तो मुझे बताओ, हाँ ठीक ठीक छोड़ दो, ये बताओ ये पथांतर बहुत ज्यादा है या ये पथांतर बहुत कम है? बहुत कम है। अब आपको दिख गया, आप यहां महसूस करना चाहो तो यहां महसूस कर लो, केवल इतना है पथांतर, ये देखिए इतना दिखा नहीं दिखा, दिखा कि नहीं दिखा? और जब आप जितना पास में आएंगे ये पथांतर क्या होता जाएगा, कम होता जाएगा। डायग्राम में तो मैंने आपको बहुत दूर दिखाया है, एक्चुअल सिचुएशन में आप बहुत पास में होंगे। बोलिए हाँ या ना? मतलब रियल सिचुएशन में ये जो क्यू पॉइंट है ये ओ पॉइंट के लगभग लगभग पास में होता है, हाँ या ना? But Q is very close to O, मगर जो क्यू है वो क्या होता है, ओ के बहुत समीपस्थ होता है, हाँ या ना? तो क्यू अगर ओ के समीपस्थ होता है तो जहां जहां क्यू है वहां वहां मैं क्या पुट कर सकता हूं, ओ। तो भैया ए म्यू डब्ल्यू बराबर पी क्यू की जगह कितना, पी ओ, और भैया पी डैश क्यू की जगह क्या, पी डैश ओ। तो यहां से बताइए पी ओ मतलब वास्तविक गहराई, बोलिए हाँ या ना? पी ओ मतलब वास्तविक गहराई, और पी ओ डैश का मतलब क्या, आभासी गहराई, हाँ या ना? मतलब ए म्यू डब्ल्यू बराबर वास्तविक गहराई बटे आभासी गहराई। मुझे यहां लिखना पड़ रहा है, इसको मैं रफ कर देता हूं। तो A mu W equal to, इसको ओपन कर दो बेटा, गेट ओपन कर दो। तो भैया A mu W, A mu W का मतलब हो गया H upon H dash. Clear हुआ कि नहीं हुआ? ए म्यू डब्ल्यू को मैं क्या बोल सकता हूं, म्यू, माध्यम का अपवर्तनांक, जो भी माध्यम है। आप कहोगे सर म्यू वाटर ले लो, ले लो भाई, कोई दिक्कत नहीं है मुझे। तो mu equal to H upon कितना, एच डैश। तो H dash equal to H upon कितना, mu. H dash equal to कितना हो गया, एच अपॉन म्यू।
तो भैया A mu W equal to H dash upon H, तो म्यू बराबर H dash H upon H dash, तो H dash equal to H upon mu. साफ समझ में आ रहा है कि अगर आप वास्तविक गहराई में किसी का भाग दे रहे हैं, वास्तविक गहराई में किसी का भाग दे रहे हैं, तो भाग देने में वैल्यू क्या हो जाएगी? कम। भाग देने में वैल्यू क्या हो जाएगी? कम। मतलब जो आभासी गहराई है वो कम होके आएगी। मतलब वास्तविक गहराई ज्यादा है मगर आभासी गहराई कम है, मतलब जो एक्चुअल है वो ज्यादा गहरा है। समझ में आया? एक्चुअल है वो ज्यादा गहरा है, बट जो आपको दिखाई दे रहा है वो कम गहरा है।
कम है।
समझ में आया? तो नोट कर लीजिए, बहुत अच्छा डेरिवेशन है। H dash equal to H upon mu. एक क्वेश्चन कर लेता हूं मैं। क्यों, क्यों कर लेता हूं? क्योंकि मुझे पता है जल का अपवर्तनांक होता है एक दशमलव पांच। कितना होता है? एक दशमलव पांच। इस पर एक रोचक प्रश्न करता हूं। क्या क्वेश्चन है कि तीस मीटर की गहराई पर एक सिक्का डला हुआ है किसी टैंक में। तीस मीटर की गहराई पर क्या रखा हुआ है? एक सिक्का। बोलो भाई साहब। और टैंक में भरा है पानी। टैंक में क्या भरा है? पानी। बताइए कि ये सिक्का देखने पर कितने ऊपर दिखाई देगा। चलिए देखते हैं। तो H dash equal to H है तीस अपॉन म्यू कितना है बेटा? वन पॉइंट फाइव। काट दिया इधर से, बोलो दस ऊपर चला गया कि नहीं गया? पंद्रह दूनी तीस, तो भैया दो गुणे तीस बराबर कितना हुआ? बीस। दो गुणे दस बराबर कितना हुआ? बीस मीटर। मतलब जो तीस मीटर की चीज है एक्चुअल में वो कितने मीटर पे दिखाई देगी? बीस मीटर पे। क्रिस देखिए आप लोगों ने, क्रिस मछली पकड़ लेता था। क्रिस हाथ डाल के क्या पकड़ लेता था? अपन नहीं पकड़ सकते हैं क्योंकि अपन सोचते हैं कि मछली वहीं पर है, मगर मछली होती कहाँ है? और नीचे। क्या होती है? और नीचे। तो मछली पकड़ने का टैलेंट ये तो बाज के पास है, बाज आता ना हॉक, या तो, या तो क्रिस के पास है। तुम्हारे पास भी है?
बारहवीं के बाद।
अच्छा, बाज के पास है और भालू के पास, हाँ, और क्रिस के पास, क्रिस के पास, हाँ ठीक है, ठीक है, चलो वो सब्जेक्ट अलग है, जल्दी से इसको नोट करूं। देखिए दूसरा एक सवाल है कि जल में डूबी हुई परख नली, या जल में आप पेंसिल डाल दो तो पेंसिल कैसी दिखती है? सीधी की टेढ़ी? टेढ़ी दिखती है। क्यों दिखाई देती है? अब उसका रीजन मैं दे रहा हूं कि जल में अगर आप किसी पेंसिल को डुबाते हैं, जैसे ये आपने जल में पेंसिल को डुबाया, ये आपने जल में किसी पेंसिल को डुबा दिया, समझ में आया? अब भैया यहां से दो किरणें चलेंगी, एक यहां से और एक यहां से, ये दीजिए, एक यहां से, ठीक है। ये इसका अभिलंब सेट करिए, इसका अभिलंब सेट करिए, अभिलंब से दूर, बोलिए हाँ या ना, और ये भी अभिलंब से दूर, हाँ या ना।
क्लियर यस और नो? अब देखिए यदि इनको आप पीछे बढ़ाते हैं, इनको आ, यदि आप पीछे बढ़ाते हैं, और ये देखिए यहाँ से इस पेंसिल की पहले पीछे बढ़ाने वाला केस देख लो, तो ये देखिए वहाँ है, इधर दूर हो गई हैं, इनको पीछे बढ़ाइए इस तरफ से और इनको पीछे बढ़ाइए इस तरह से, ये तो देखने वाले को ये दिखता है कि जो नीचे वाले हिस्से का प्रतिबिंब है वो कहाँ बन रहा है, यहाँ पर। कहाँ बन रहा है? यहाँ पर। तो पेंसिल का ये हिस्सा तो ऊपर दिखता है और पेंसिल का निचला हिस्सा ये दिखता है, तो सामने वाला इसको इससे जोड़ के फील करता है। अब इसको पेंसिल कैसी दिखाई देती है? टेढ़ी। कैसी दिखाई देती है? टेढ़ी। समझ में आया? मतलब आप समझो ना, जो चीज यहाँ हो रही थी वही चीज यहाँ हो रही है, मगर यहाँ पर यह बिंदु के रूप में हो रही थी ये चीज, और यहाँ पर यह समग्र इसके रूप में होगी। समझ में आया? यहाँ पर यह चीज बिंदु के रूप में हो रही थी कि बिंदु का आभासी प्रतिबिंब यहाँ पर बन रहा था। अब यहाँ पर पूरा जो पेंसिल का निचला हिस्सा है उसके प्रतिबिंब लगातार बनते जाएँगे हर एक बिंदु के, तो वो पेंसिल कैसी प्रतीत होगी? टेढ़ी और हल्का सा उठी हुई, हल्का सा उठी हुई। यही कारण है कि जल में डूबी हुई पेंसिल हो, परख नली हो, टेढ़ी दिखाई देती है। आई बात समझ में? कोई दिक्कत? आसमान में तारे टिमटिमाते हैं, ऐसे बल्ब जैसे नहीं जलते रहते, जलेंगे गायब हो जाएँगे, जलेंगे गायब हो जाएँगे। उसका कारण है वायुमंडलीय अपवर्तन। वायुमंडलीय अपवर्तन। देखो भैया क्यों होता है ऐसा, आसमान में तारे क्यों टिमटिमाते हैं? देखो भैया जो आपके पास ये टिमटिमाता हुआ तारा है, बोलो हाँ, ऊपर का माध्यम है विरल, क्या माध्यम है? निर्वात है भैया, और नीचे हवा है यानी सघन है। नीचे क्या है? हवा, हवा यानी सघन, बोलो हाँ। तो भैया प्रकाश किरण चलनी तो यूँ थी सीधी एकदम, मगर विरल से सघन जाएगी तो ऐसी चलेगी कि लगातार झुकेगी, लगातार अभिलंब की तरफ ये गई, ये ऐसी हो जाएगी, हाँ या ना? फिर और आगे गई, ये और ऐसी हो गई, हाँ या ना? मतलब वस्तु स्थिति ये है कि ये किरण सीधे ना आ करके ऐसे आएगी, बोलो हाँ या ना? क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? हो गया ना? हाँ भैया प्रकाश किरण जो होती है अगर विरल से सघन की ओर आती है तो अभिलंब की ओर क्या होती है? झुकती है, हाँ या ना? और यहाँ पर ऊपर विरल है क्योंकि निर्वात है, और जैसे ही पृथ्वी का वायुमंडल लगेगा क्या है लल्ला? सघन, क्योंकि जलवाष्प है, वायु है, सब चीज है, धूल धुआँ है, हाँ या ना? तो भैया यहाँ पर प्रकाश किरण क्या होगी? मुड़ेगी, हाँ या ना? क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? आई बात समझ में? तो मतलब एक्चुअल बंदे के पास जो प्रकाश किरण है वो ये वाली आती है, बोलो हाँ, ये वाली नहीं आती है। तो बंदा जो तारे को देखता है वो इस, इस वाली किरण की वजह से देखता है, बोलिए हाँ या ना? बंदा तारे को इस वाले किरण की वजह से देखता है। क्लियर हुआ? अब फिर हवा चली, क्या चली? हवा चली, कण थोड़े से डिस्टर्ब हुए तो माध्यम की घनत्व तो थोड़ा सा तो बदल गया ना। कुछ बता, इतना बड़ा आसमान है, ब्रह्मांड है यार, उसमें इतना बड़ा वायुमंडल है बाईस पचास किलोमीटर का, हवा चली फिर से बदल गया, बोलो हाँ। तो ये जो किरण थी जो आ रही थी, हल्का सा पता चले इधर झुक गई, हाँ या ना, वायुमंडल के अंदर। भाई यहाँ तक तो सीधी आएगी क्योंकि निर्वात है, वायुमंडल ही से होगा अपवर्तन। और फिर थोड़ा सा कहीं इधर चले गई, तो तारा एक बार यहाँ दिखाना, और वही तारा एक बार इसके दूसरे दोस्त को दिखाया, और वही तारा एक बार तीसरे दोस्त को दिखाया, बोलो हाँ या ना, हाँ या ना। तो मतलब इसको तारा एक बार दिखाई देगा, एक बार दिखाई नहीं देगा, तो इसको बोलते हैं टिमटिमाना। क्या बोलते हैं? टिमटिमाना। पता चला इसके बाजू में दूसरा वाला तारा है, हाँ या ना, तो दूसरे वाले तारे की किरण यहाँ चली, हाँ या ना, और उसकी किरण इसको दिखाई दी सेकंड वाले को, ये देखो पहले वाले को, तो पहले ये दिखाई दिया, बाद में मतलब अलग अलग तारे दिखाई देते हैं, अलग अलग तारे दिखाई देते हैं, समझ में आया ना। तो इसको बोलते हैं वायुमंडलीय अपवर्तन। बोलो आया समझ में कि नहीं आया? वायुमंडलीय अपवर्तन, क्लियर हो गया? चलिए तो खत्म हुआ आपका 9.2 चैप्टर। कल का होमवर्क है, आपको कल जो काम करके लेके आना है मैं एक बार बता देता हूं। पहली चीज, मिरर यानी दर्पण के ऑब्जेक्टिव नहीं दिखाए हैं आप लोगों ने, तो उसके वैकल्पिक क्वेश्चन पूरे करके लाने हैं दिग्दर्शिका। दूसरा, इस चैप्टर का पहले अति लघुत्तरीय, फिर लघुत्तरीय, फिर दीर्घ उत्तरीय, फिर आंकिक प्रश्न और लास्ट में एमसीक्यू। कल पूरी लिस्ट मेरे को चाहिए है, या पूरी लिस्ट बना करके लेके आएंगे और क्वेश्चन करके लेके आएंगे, ठीक है भैया। चलिए।